किशन के घर में उसकी पत्नी कमला और बेटी माधुरी रहते थे वह दूसरों के खेतों में काम कर और मेहनती था जी कुछ कमा कर दो मैंने सभी जगा कोशिश की काम और उसकी बेटी एक साथ बैठ कर खाना खाते हैं बेटा कुछ खाने को दे दो बेटी कमला वह अंगूठी ले लेती है और साधू बाब किशन के ऐसा बोलते ही अंगूठी से प्रकाश निकलता है और खिचडी आजाचन के ऐसा कहते ही अंगूठी में से फिर से प्रकाश निकलता है और सामने पूरी सबजी की प्लेट आ जाती है आना खाते हैं अंगूठी से थोड़े पैसे मांगता है और मेले के लिए सब ही था जहां बहुत सारे व्यापारी दूर दूर से इस मेले में दुकानले में तरह तरह की खाने पीने की चीज़ें, कपड़ों की खिलोनों की दुकाने ठीक है भईया दे दो अच्छी तो है लेकिन में किशन ऐसे ही उस मेले में से कईमींदार धनी राम के दोनों नौकर नहीं है और आज देखो कितना सारा सामान खरीद रहा है कुछ दिन पहले तो तुम सेठ जी के पास काम मांगने आये थे इतने सारे खिलोने लेकर किशन की दुकान चल पड़ती है अरे घंश्याम भाई तुमने सुना हमारे दोस्त किशन ने गाउं में एक बहुत बड़ी कपडों की दुकान खोली है और उसकी दुकान खूब चल रही है हाँ राजू, भाई, मैं तो गया भी था, उसकी दुकान पर बहुत ही बड़ी दुकान है और उसने तरह तरह के कपड़े भी रखे हुए है लेकिन किशन के पास इतना पैसा आया कहां से, जो इतनी बड़ी दुकान उसने खोल ली हाँ भाई, सोचने की तो बात है, मैं भी खुद का एक छोटा व्यापार खोलना चाहता हूँ, लेकिन मेरे पास तो पैसे ही नहीं हो पा रहे हैं भाई, तुम किशन से पैसे क्यों नहीं मांग लेते हैं, वह बहुत इमानदार और दिल का बहुत अच्छा है, और वह हमारा दोस्त भी है, तो वह मना नहीं करेगा हाँ भाई, तुम सही कहते हो, मुझे उससे मदद मांगनी चाहिए, वह दिल का अच्छा है, मना नहीं करेगा हाँ भाई, मुझे भी अपना काम खोलना है, लेकिन मैं भी बस पैसों के चक्कर में नहीं खोल पा रहा हूँ किशन वहीं से होकर गुजर रहा था, कि राजु ने उसे आवाज लगाई अरे किशन भाई, हमने सुना, तुमने गाम में बहुत बड़ी दुकान खोली कपड़ों की किशन सब को उस जादूई अंगूठी के बारे में बताता है अच्छा, तो यह सब उस जादूई अंगूठी की वजह से हुआ है हाँ भाई, यह सब उससे ही हुआ है और मैं कहना चाहता हूँ कि आप लोगों को भी अगर कोई काम खोलना हो तो आप मुझे से आकर पैसे ले सकते हैं और वह पैसे में वापिस भी नहीं लूँगा वाँ भाई, किशन तुमने यह बात कहकर तो हम लोगों का दिल ही जीत लिया ऐसे ही सारे लोगों ने किशन से पैसे लेकर गाव में अपनी अपनी दुकाने खोल ली और इसी तरह किशन अपने साथ-साथ गाम वालों की भी मदद करता है उधर गाव का जमीनदार और उसके दोनों नौकर आपस में बात कर रहे होते हैं अरे चुन्नू मुन्नू मैंने सुना जो मेरे खेतों में काम किया करता था किशन उसने एक बड़ी कपड़ों की दुकान खो लिये, क्या सच है ये? हाँ मालिक, सुना तो हमने भी है किशन खूब पैसे कमा रहा है उस दुकान से हाँ मालिक, मैंने तो देखा भी है, जाकर उसकी दुकान पर, वह खूब बड़ी दुकान है कपड़े की मालिक हमने उसे कई दिनों पहले गाव के बड़े मेले में भी देखा था वह भी काफी सारा सामान खरीदते हुए भगवान जाने कहां से इतने सारे पैसे ला रहा है चलो जाओ तुम दोनों और पता करो कहां से ला रहा है रहे इतने सारे पैसे दोनों चुन्नु मुन्नु अब चुप चुप कर पता लगाने लगते हैं कब किशन घर आता है कब जाता है यह सब कुछ एक दिन रात में किशन घर आता है और वो अपनी पतनी से बात करता है कमला हमने यह अंगोटी उतार देता हूँ हमने काफी कुछ संगोटी से मांग लिया है और अब हमारा कपड़ों का भी काम काफी अच्छा चल रहा है मैं चाहता हूँ जैसे इसंगोटी ने मेरा भाग्या बदला है और किसी गरीब का भी हक है कि वैं भी सुक चैन से रोटी खाए तो मैं ये अंगोटी किसी मांदर और गरीब व्यक्ति को देना चाहता हूँ घर के पास से दोनों चुन्नू मुन्नू ये सुन लेते हैं और सेट के पास आकर सब कुछ बताते हैं अच्छा तो ये सब उस चादू यंगोटी की मदद से कर रहा है मुझे ये समझ नहीं आ रहा है कि अंगोटी उसको पैसे कैसे दे रही है जाओ तुम दोनों थोड़ा और पता करके आओ कि वह उससे कैसे इस्तिमाल करता है दोनों फिर से अगले दिन उसके घर के पास जाते हैं और किशन और उसकी पत्नी को बात करता देखते है जी सुनिये मुझे गुलाबी रंग की साड़ी चाहिए वह अभी नई निकली है अरे तुमारे पास तो बहुत सारी साड़िया है यदि कोई और साड़ी चाहिए तो कल दुकान से ले लेना नहीं जी आप उस अंगूठी से मांग लीजिये न मैंने दुकान में देखा है वहाँ वैसी साड़ी नहीं है किशन अंगूठी पहन कर वह साड़ी मांगता है और साड़ी आजाती है ये सब दूर से छुपकर दोनों चुन्नू और मुन्नू देख लेते हैं और सब को जाकर मलिक को बताते हैं अच्छा, तो कुछ भी मांगने पर वह अंगूठी तुरंत वह लाकर दे देती है अच्छा ठीक है तुमने बताया कि वह रात में अंगूठी खोल कर मेज पर रखता है ठीक है, तो मैं रात को जाकर उस अंगूठी को चुरा लूँगा रात में धनी राम चुपके से किशन के घर घुस जाता है और मेज पर वह अंगूठी देखता है ओ, यह अंगूठी है, यह तो बहुत चमक रही है, यह जरूर जादू ही अंगूठी है धनीराम अंगूठी लेकर घर आता है अब मैं इसे इस्तमाल करूँगा और खूब सारा सोना मागूँगा और बहुत जादा अमीर हो जाऊंगा हे अंगूठी मुझे बहुत सारा सोना और धन दो धनीराम के इतना कहते ही अंगूठी में प्रकाश हुआ और धनीराम का पूरा हाथ जलने लगा और उसमें लाल-लाल दाने हो गए अरे ये क्या हो गया मेरा तो पूरा हाथ जल गया धनीराम अंगूठी को वही भेग कर सीधा डॉक्टर के पास जाता है डॉक्टर उसके हाथ की पट्टी कर देता है और दवाई देता है अरे ये तो काफी गहरा जख्म है और इसे भरने में एक महीने से उपर का समय लग सकता है तो आप इस हाथ का इस्तेमाल नहीं करना धनिराम वहां से घर आता है और अंगूठी लेकर सीधा किशन के यहां जाता है किशन भाई मुझे माफ करदो मुझे लालज ने अंदा कर दिया था मैंने तुमारी ये अंगूठी चुराई और मुझे मेरे कर्मों का फल मिल गया ये लो तुमारी अंगूठी इतना कहकर धनी राम वहाँ से चला जाता है कमला, हमें जल से जल उस अंगूठी के लिए किसी गरीब मददकार व्यक्ति को डूणना पड़ेगा हाँ, आप सही कहते हो दोनों बात कर ही रहे थे कि बाहर एक बूढ़ा व्यक्ति आता है और वह खाना मांगता है दोनों पति-पतनी बाहर उस व्यक्ति को खाना देते हैं, वह व्यक्ति खाना खाता है किशन उसे वह जादूई अंगूठी भी दे देता है और उसके बारे में सब कुछ बता देता है वह व्यक्ति अंगूठी लेकर चला जाता है और थोड़ी दूर जाकर वही साधू के रूप में आ जाता है जिस साधू ने वह अंगूठी दी थी इस तरहे किशन ने अपने घर के हालाद सही करें और अपने साथ साथ गाम्व के लोगों की भी मदद की